स्वागत है आप सभी का हमारे चानल के एक नवी वीडियो में और यहाँ पर आप देख सकता है हमारे पास आई हुई है 2006 Swift गाड़ी की कंडिशन तो आप देखी चुके हैं और इसके जो क्लाइंट है वो हमारे पास आए थे हमारे एक और 2006 के Swift की रिस्टोरेशन की वीडियो देख कर जिसमें हमने कुछ ट्विस्ट के साथ गाड़ी रिस्टोर की है वो वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन प्रोशन में प्रोवाइड कर दूगा साथ ही साथ मैं जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं गाड़ी की कंडिशन फेरली डिसेंट है I mean 2006 के हिसाब से अगर आप देखें तो गाड़ी में ठीक ठाक डेंट्स है ऐसा भी नहीं है कि एकदम स्पॉटलेस गाड़ी है यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें डेंटिंग वगेरा काफी जादा करनी पड़ेगी क्योंकि इतने साल जब हो जाते हैं गाड़ी को तब जाहिर सी बात है एक अजगा डैमेज होना और पेंट होना वो तो मतलब एक्सपेक्टेड ही है साथ के साथ हम ऐसे एक टाइम पर हैं जो टाइम पर इलेक्ट्रिफिकेशन बहुत ही जादा बढ़ रहा है और पेट्रोल के प्राइजिस भी बहुत जादा बढ़ रहे हैं चिप शॉटेज है बेसिकली इस आर क्रेजी टाइम्स अब यही कन्फूजन काफी सारे लोगों क मन में रहता है कि अपनी existing car पर पैसा लगाया जाए कि नवी गाड़ी purchase किया जाए तो अभी मैं आपको दो ऐसे reasons बताऊंगा जिसकी वज़े से आपको अपनी पुरानी गाड़ी पर पैसे लगाने चाहिए reason number one अगर आप कोई भी गाड़ी लेते हैं नवी शोरूम से तो उसके उपर आपका significant amount of financial investment हो जाएगी और अगर आपने EMI कराया तो भी उससे जादा investment आपकी हो जाएगी अगर आप कोई second hand गाड़ी purchase करने की सोचते हैं मानलीज अगर हम ये swift का example कंसिडर करें अगर एक client चाहते हैं कि मैं 2006 की swift से अप्ग्रेड करके 2014 की swift ले लूँ तो उनको फिर भी साड़े तीन से चारलाक रुपे shell out करने पड़ेंगे वेराइस अगर अभी इस गाड़ी पर वो 70-80,000 खर्चा करते हैं और हमारे quality of restoration की वजह से वो अगर थोड़ा care करें तो ये गाड़ी उनको आराम से 8 से दस चल जाएगी Reason No.2 अभी इतना जादा electrification हो रहा है कि future is electric ये बात हम सब कहीं न कहीं जानते हैं तो इस समय पर एक petrol गाड़ी पर इतना significant 10 lakh से जादा पैसा खर्च करना I don't think so, that is a good idea इससे बहतर अपनी existing गाड़ी को आप revamp कर लें, restore कर लें 8-9 साल तो ये गाड़ी आपकी वैसी ही चल जाएगी और 8-9 साल के बाद ये गाड़ी जब आप पुरी तरीके से यूज़ कर लेंगे उस टाइम पर scrap करके new electric car आप उस टाइम पर purchase कर सकते हैं तो ये थे वो दो reasons जिसके इसाब से आपकी पुरानी गाड़ी ही restore करनी चाहिए अब आते हैं ये गाड़ी पर वापस, जैसा कि आपने देखा हमने इस पे denting वगेरा शुरू कर दिया है और अभी गाड़ी की बारी है primer coat की जी हां दोस्तो हम इसके अंदर यूज़ कर रहे हैं डूपॉंट का paint जो की base से putty, primer, base coat, clear coat, everything हम इसके अंदर डूपॉंट का use कर रहे हैं अच्छे material यूज़ करने का ये फायदा होता है कि जो गाड़ी का end result होता है वो आपको बहुत ही जादा फैतरीन देखने मिलता है और quality is always preferred if you are looking at a long run जैसा कि मैंने आपको पहले भी कहा अगर हम 8-10 साल आपको ये गाड़ी बना कर दे रहे हैं तो हमें definitely उस टाइप की quality गाड़ी में जरूर यूज़ करनी पड़ी अब मुंबई की हवा तो सभी जानते हैं बहुती ज्यादा नमकीन होती और बहुती ज्यादा moisture होता है हवा में तो उस moisture से fight करने के लिए हम इसके अंदर कर रहे हैं deep anti-rust जो की गाड़ी को hidden rust से बचाएगा ये गाड़ी luckily जादा rusted नहीं थी आली refuse की वज़े से गाड़ी पर बहुत जादा dents थे बट anti-rust करने के बाद ये rust proof भी हो चुकी है गाड़ी अगर आप इस गाड़ी का bumper देखे तो आपको कुछ definitely different देखेगा वो इसलिए क्योंकि हमने इस गाड़ी के अंदर install की है बलीनो ग्रिल जी हां दोस्तो पास्ट में भी हम एक ऐसी गाड़ी बना चुके हैं इसके अंदर हमने बलीनो की ग्रिल लगाई थी swift के अंदर और that we provide तो चलिए अभी आपको दिखाते हैं गाड़ी का full and final look कर आप सब्याश तोस्तो प्राफ तोस्तो आमस लेवारी बना बाइसा हैं इसलिए जागब वाड़ी आपको प्रुम्हा प्रुम्हार इसलिए ग्रिया इस अजिए लेपको तोस्तो प्रुम्हारी का समें आपको चलिए का स्विए निए। लेंम्सूच입니다. झाल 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 कर दो झाल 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 झ झाल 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 इसको गाड़ी का नौलेज़ वगेरा नहीं है उसे अगर को ये बताय कि ये गाड़ी दो हजार चेकी गाड़ी है तो डेफिनिटली कोई भी यकीन नहीं करेगा अब देख से için अगर बारी की फिनिशिंग बहुती जादा अच्छी क्कॉलिटी की है और अगर इस गाड़ी को properly maintain किया जाए तो ये गाड़ी तक्रीबन तक्रीबन 8-9 साल आराम से चल जाएगी इसके front में आप देख सकते हैं जो बलीनो के bumper की finishing आई है और जिस हिसाब से ये grill set हुई है स्विफ्ट के bumper पर आपको एकदम ही OEM वाली finishing यहां पर देखने मिलेगी मतलब ऐसा कुछ watch job यहां पर आपको देखने नहीं मिलने वाली और एकदम ही proper cuts and freezes जो काड़ी की design lines थी वो design line को match करते हुए ही grill यहां पर install हुई है headlights की अगर मैं बात करो तो headlights को भी हमने restore किया है headlights नभी install नहीं की है यह वही old headlights है जिनको हमने restore किया है tail lights की अगर बात करो तो tail lights हमने वही existing ही use की है और tail lights पर भी हमने buffing की है जो rear bumper है काड़ी का वो हमने new install किया है और पूरी काड़ी पर हमने denting and painting किया हुआ है यहां पर आपको कुछ before and after shots देखने मिल रहे होंगे तो मुझे जरूर बताइएगा यह गाड़ी आपको कैसी लगी бал強 घंड़ी आपको कैसी लगार dudको स्यांडे दो लगाँ kaa बिक्रा लिश्य किख लुकर दिएई के जर पाड़ी akार्ड़ी पिस्तमांपने टेंट लगावा। पीज़ाइspotarने टो लिएस्ति ख비ूर्ण कोई की बाप भी है ये घ्र खिए अएे लिव है तेर ये लो सब्सेद्द्द एंगी ऑन्यों नम्योंस एंपढ़ सेंग और शॉब्स्द्दिश्द्टर्बूर्ड है रिवंज सम्स्ट्वर्बध और शॉब्स्ट्ष्ह टे वाजश्ना के लिवास्भी इनैंसरी विंगा यह वीडियो आपको कैसा लगा आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएंट और अगर आप अपनी पुरानी काड़ी हमसे रिश्टोर करना चाते हैं तो दिस्क्रिप्शन पोर्शन में आपको लिंक मिल जाएगा वो लिंक फॉल्व करके आप हम तक पौन सकते हैं अगर आप कोई स्विफ लवर को जानते हैं या ऐसे बंदे को जानते हैं जिसके पास य वीडियो शेयर कीजिए और अगर आपको इस रिस्टोरेशन के कॉस्ट के बारे में जानना है तो वो भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वो लिंक को फॉलो करके आप इंक्वाईरी कर सकते हैं और अगर आप मुझे अगर नहीं कर रहे हैं तो आप इंस्टेग्राम के फॉलो कर लिजे हैंडल नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा शो गाइज यह थह video आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और अगर नहीं पसंद आया तो comment section में comment करके बताइए क्या आपको यह क्यों नहीं पसंद आया है मैं अगले वीडियो में improve करने की कोशिश करूंगा with that said it's time for me to sign out this is Vinay signing off never stop dreaming I'll see you in the next one